नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम महेंद्र और आप देख रहे हैं Agriculture tips and mandi bhav। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे p.i. कंपनी के roket kitnashak के बारे में। डिटेल में बात करेंगे और जानेंगे इसे कौन-कौन सी फसलों में डाल सकते हैं और ये कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है। साथ में इसके स्प्रे डोज और कीमत की भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं roket kitnashak में टेक्निकल कौन सा है। इस दवा में दो टेक्निकल होते हैं, profenofos 40% EC plus cypermethrin 4% EC। अब जानते हैं इस दवा को हम कौन-कौन सी फसलों में स्प्रे कर सकते हैं। तो इसे हम धान, चना, सोयाबीन, मूंग, कपास, मक्का और सब्जियों में जैसे मिर्च, गोभी, मटर आदि फसलों में हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब बात करते हैं ये दवा कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करती है। तो ये हरी इल्ली, काली इल्ली, भूरी इल्ली, तम्बाकू सुंडी, अमेरिकन सुंडी, तना छेदक और थ्रिप्स को भी कंट्रोल करती है। अब बात करते हैं इसके स्प्रे डोज की। तो आप एक एकड़ में 300 से 350 एम एल को लेकर 150 से 200 लीटर पानी के साथ स्प्रे कर सकते हैं। अब जानते हैं इस दवा का रिजल्ट हमें कितने दिनों तक मिलता है। तो इसका रिजल्ट हमें 10 से लेकर 15 दिनों तक मिलता है। ये kitnashak हमें 100 एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल, एक लीटर और 5 लीटर पैकिंग साइज में मिलती है और इसके 1 लीटर की कीमत 800 रुपये के लगभग है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको खेती से संबंधित नई-नई जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।